नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। इंदौर बावड़ी हादसे पर प्रशासन ने बड़ा एक्शन लेते हुए बेलेश्वर महादेव झूलेलाल मंदिर के अवैध निर्माण को तोड़ने की कार्रवाई आज शुरू की। स्नेह नगर में स्थित इस मंदिर में 30 मार्च को रामनवमी पर हवन के दौरान फर्श धंसने से 21 महिलाओं और दो बच्चों समेत 36 श्रद्धालुओं की बावड़ी में गिरने से मौत हो गई थी। अवैध निर्माण को तोड़ने के लिए आज मौके पर नगर निगम और पुलिस का बड़ा अमला पहुंचा, जिसके बाद मंदिर के अवैध निर्माण गिराने की कार्रवाई शुरू की गई। कार्रवाई के दौरान हंगामा या उपद्रव न हो, इसलिए भारी फोर्स भी यहां लाई गई। मंदिर के अवैध निर्माण को तोड़ने के लिए पांच से अधिक पोकलेन और जेसीबी की मदद ली गई। नगर निगम आयुक्त एडीएम और अन्य अधिकारी मौके पर मौजूद रहे। अतिक्रमण हटाने की कार्रवाई के लिए चार थानों की फोर्स लगाई गई। नगर निगम के अपर आयुक्त सिद्धार्थ जैन ने बताया कि इस बावड़ी को पूरी तरह बंद किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि बावड़ी के आसपास से अतिक्रमण को हटाया गया है, साथ ही बावड़ी को जेसीबी द्वारा इसी मलबे से भरा जा रहा है। बावड़ी को पूरी तरह से बंद कर दिया जा रहा है क्योंकि अब दोबारा इसे जीवित नहीं किया जा सकता। बता दें कि प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष कमलनाथ ने शनिवार को राज्य की भारतीय जनता पार्टी सरकार पर हमला बोलते हुए कहा था कि अगर सात दिनों के भीतर इस परिसर का अवैध निर्माण नहीं हटाया गया तो कांग्रेस उच्च न्यायालय में जनहित याचिका दायर करेगी। कमलनाथ ने हादसे में घायल लोगों से अस्पताल में जाकर मुलाकात भी की थी और पटेल नगर के बेलेश्वर महादेव झूलेलाल मंदिर का दौरा भी किया था। हादसे के बाद प्रशासन ने इस मंदिर के मुख्य द्वार और बावड़ी तक पहुंचने के मार्ग को लोहे की चादर लगाकर बंद कर दिया था। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने घटना पर शोक व्यक्त करते हुए कहा था कि इंदौर में हुई दुर्घटना में नागरिकों के हताहत होने का समाचार अत्यंत दुखद और हृदय विदारक है। ईश्वर से दिवंगत आत्माओं को अपने श्री चरणों में स्थान देने और शोकाकुल परिजनों को यह असीम दुख सहन करने की क्षमता प्रदान करने की प्रार्थना करता हूं। उन्होंने कहा, दुख की इस घड़ी में हम सब शोकाकुल परिवारों के साथ हैं। इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।